स्वागत है आप सभी का और अगर आप सभी लाइव हैं और आगर आपके सामने वीडियो हैं तो आज हम हिंदी के question करेंगे जो आपकी exam में पूछे हो गए हैं तो शुरुबात करते हैं अपने पहले क्योशन के और पहला क्योशन आपके सामने लिखा हुआ है कि कौन सा शब्द उपसर्ग रहित हैं तो सबसे पहले एक तो होता है रहित और एक होता है सहित सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं तो रहित का मतलब होता है कि इनमें उपसर्ग किसमें नहीं है और अगर यहां आ जाता कि सहित तो आपको ढूणना है कि इनमें किसमें उपसर्ग है तो इसने क्या पूछा? इसने पूछा है कि कौन सा शब्द उपसर्ग रहित है तो आपको ध्यान रखना है रहित का मतलब इनमें उपसर्ग नहीं है और अगर यहां आ जाता सहीद तो मतलब इसमें उपसर्ग किसमें है ठीक है तो उपसर्ग किसे कहते हैं जो शब्द किसी भी शब्द के पहले जुड़ता है उसे उपसर्ग कहते है और जो शब्द किसी भी शब्द के अंत में जुड़ता है उसे हम क्या कहते हैं उसे हम कहते हैं आपको प्रत्य है ठीके तो कौन सा शब्द उपसर्ग रहित है तो पहला question आपके सामने अब बताई पहले तो मैंने ये question का answer बता दिया कि उपसर्ग रहित किसे कहते हैं और सहित किसे कहते हैं तो रहित आपने सोच लिया और सहित को आपको मैंने बता दिया तो आपको इसका answer बताना है very very कू कर्म कुकडी कुचाल या कूचक तो कू कर्म इसमें है उपसर्ग कूचाल इसमें भी उपसर्ग है कुकर्म इसमें भी उपसर्ग नहीं है ये एक विदेशी शब्द है चलिए पहला क्योशन का अंसर आगे आपके सामने चलिए तो option आपका कुकडी हो जाएगा कि इसमें उपसर्ग नहीं है इसमें उपसर्ग है उपसर्ग है तो किस सब्दे में उपसर्ग नहीं है तो option आपक बीवाला आजाए चलिए अगला कुशिए प्रत्य रहित विंजन फिर इसने क्या पूचा रहित मतलब इसमें प्रत्य नहीं है किसमें प्रत्य नहीं है रहित का मतलब जो शब्द किसी भी शब्द के अंत में जुड़ता है उसे हम कहते हैं प्रत्य ये तो आप सभी को पता है प्रत्य दो प्रकार के होते हैं ये भी आपको प्रता हैं क्रत प्रत्य और तदित प्रत्य चतुराई चतुराई में कुन सा प्रत्य हैं भी चतुराई आई प्रत्य हैं धेर्य धेर्य में ये प्रत्य हैं देरिया, धीरे, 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 धीरे देख, पुत्रवत, पुत्रवत में अत प्रत्य हैं, इसमें प्रत्य हैं, इसमें प्रत्य हैं, धीर में प्रत्य नहीं हैं, तो रहित पुचा हैं, तो आपका option C वाला आजाएं, अगला question, जिब शब्द में उपसर्ग और प्रत् प्रत्य तो इसनी क्या पूछा है जिस शब्द में उपसर्ग और प्रत्य दोनों है वो हो जाएगा आपका option number C वाला चले गर्वशुन्य में समास है समास किसे कहते हैं आप सभी को पता हैं समास का अर्थ समास कितने प्रकार के होते हैं ये आप सभी को पता हैं बताईए समास के बारे में बताईए आज आपको और आप सभी को नए साल की बहुत सारी शुपकामना हैं मैं भगवान से यही प्रात्ना करूंगा कि इस नए साल में आप सभी की जोब लग जाए और आप सब अपने सिलेक्ट हो जाए और आप सब की जोब लगे यही मैं भगवान से प्रात्ना करूंगा तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें, कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो किसे लगए तो इस साल आप सबी का एक ये जोब लगेगी ये आप सबको एक तरह करना है कि इस साल हमको केसे भी करके 2023 में जोब लेना है तो समास दो या दो से अधिक शब्द जब अपने विभक्ति या चिन विभक्ति कारक चिन या अन्य को छोड़कर एक हो जाए तो उससे हम क्या कहते हैं? उससे हम कहते हैं समास समास कितने प्रकार के होते हैं? समास आपके छे प्रकार के होते हैं ये भी याद हैं अव्यविभाव समाज, तत्पुरु समाज, कर्मधारे समाज, द्विगु समाज, द्वंद समाज और बहुब्रिय समाज अव्यविभाव में पहला पद अव्यव होता है, ये भी आपको बता है तत्पुरु समाज में कारक विभक्ति होती है कर्व धारे समाज में उपमान उपमय होता है द्विगु समाज में संक्या होती है द्वंद समाज में समान पद होते हैं माता पिता बहुबरी में भगवान के नाम होते है चलिए तो गर्व सुन्य में समाज है तो गर्व सुन्य का समाज विग्र हो जाएगा क्या हो जाएगा गर्व से सुन्य क्या हो जाएगा गर्व से शुन्य यह होता है तो इसमें कौन सा समाज है कर्म तो होगा नहीं है ना कारग भी भक्ति आती है तत्पूरु समाज है तत्पूरु समाज है तत्पूरु समाज है तो अपादान कर्म तो होगा नहीं बई कर्म कर परताने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, अपादान में क्या होगा ? देख लेते संप्रदान, अधिकरण, संबंद तो करण तत्पूरु समास हो जाएगा गर्व शुन्य में कोण सा समास है तो करण तत्पूरु समास हो जाएगा गर्व सुन्य में कोण सा समास है गर्व सुन्य में करण तत्पूरु समास है करताने कर्म को चली अगला क्यूशन उपल उथपल युग्म का सही अर्थ क्या हो जाएगा उपल उथपल युग्म का सही अर्थ क्या हो जाएगा वेरी वेरी गुड़ उपल उथपल उपल का अर्थ होता है ओला और उथपल का अर्थ होता है कमल चलिए अगला क्यूश्यन अनंग में अंतर अनंग और अनंग में अंतर बताओगे अनंग होता है बिना शरीर का बिना नग बिना शरीर का इसका अर्थ होता है अनग तो यह होता है बिना शरीर का और अनंग होता है बिना नग का ओप्शन आपका भी वाला आजाएगा निम्न में से कौन सा विकल्प अलग हैं कनक, सोना, धतु, खजूर चलिए ये से में तीर, बाण, किनारा, धनुष देख लेते हैं पयोधर, बादल, गन्ना, परवत ये भी सही है माप, रति, भूमी दिशा ये अलग है, तीर हैं, बाण हैं, धनुष ये तीनों तो से में लेकिन ये किनारा अलग आ गया तो ये कौन सा भिन्न हो जाएगा ओप्शन आपका भी वाला ठाकूर का अनेकार्ती ठाकूर का सेवक स्वामी भगवान जाती विशेज ठाकूर का अनेकार्ती कौन सा नहीं है, ठाकूर को हम कहते हैं, ठाकूर को स्वामी कहते हैं भगवान ठाकूर जी है ना, भगवान जाती विशेज, सबके अलग अलग जाती के विशेज के अनुसार, तो सेवक नहीं होता है ठाकुर का सेवक नहीं होता है ठाकुर जी ठाकुर जी नहीं कहते हैं आप भगवान की पूजा करते हो ठाकुर जी ठाकुर जी की पूजा करते हो तो वो है अपने भगवान वो है अपने स्वामी वो अपने जाती विशेज लेकिन सेवक नहीं होते हैं ठाकुर जी ओप्शन आपका ए वाला गलत हो जाएगा कौन सा अनेकार्थी नहीं है जो नया है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना डेली क्लास में जुड़ना चाते है तो इस नंबर पर वोट्सप कर देना और लिख देना कि हिंदी पीडियेप तो आपको हिंदी की पीडियेप प्रोवाइड करा द दी जाएगी 9753749986 यह बिल्कुल नंबर है आप इस नंबर पर वोट्सप करके हमसे पीडियेप ले लेना इसकी जो सभी एक्जाम के लिए और आपकी डेली क्लासे चल रही है जिसमें आपका MPGK की क्लास चल रही है जिनको MPGK की क्लास, साइंस की क्लास, हिंदी की क्लास नहीं मिलती है वो क्रपया करके मेसेज जरूर करें डेली आपकी क्लासे चल रही है किस समू के सभी धनी के विलों बताओ भई धनी का संपन लब्द प्रतिश्य सम्रत दरेद्र अकिंचन विपन दुखित निराशित निराधार स्रीमत निखंबल निराहार किस समू में सभी धनी के उल्टे धनी का उल्टा बताना है कौन सा धनी का उल्टा तो धनी का होता है उल्टा संपन तो होता नहीं धनवान ये तो समानारती हो गया भई ये कार दो दुखित निराशित निराकार नहीं भई श्रीमत निकमन नहीं तो धनी आदमी है तो एक दरेद्र है जाएगा के सजल का विलोम निर्जल सजी अधचल संबल मुझे पता था सजल का विलोम सभी सहीं बताएंगे निर्जल सजल का विलों जो होता है निर्चल होता है चलिए अगला सरस्थी का परियावची सरस्थी का भारती, शार्दा, वाक या यह सभी सरस्थी का परियावची तो सरस्थी के परियावची आप सभी को पता है शार्दा, भारती, वाक तो हम क्या लगाएंगे यह सभी अभयस्त का परियावची परिश्रमी तेजस्वी आधी या मेखावी तो परिश्रम का तो आप सभी को पता है परिश्रम का परियावची होता है इस्रम उद्ध्यम मेहनत तो अभ्यस्त का पर्यावची बताओ वहीं अभ्यस्त का पर्यावची होता है आदी अगला question पुर्वाहन कहलाईगा चलिए यह question मैंने आपको कितनी बार बता रखा है कि वह कितना ग्रणित द्रश हैं, आह कितना ग्रणित द्रश हैं, ओ कितना ग्रणित द्रश हैं, छी कितना ग्रणित द्रश हैं, शुद्ध वाक्य, वह यहाँ पर यह वाला कोमा नहीं आएगा, चली यह गलत हो जाएगा, आह में यह नहीं है, ओ कितना ग्रणित द्रश हैं, प्ल plural में आपको डी बन Mm hm अगला लिखा हुआ है कि हम बच्पन में वह जाता रहा इस रख़ाभी के लिए यह हमच्पन बच्पन में जाता था मैं बच्पन में माँ जाता था यह शुद हो जाएगा न हम बच्पन में वहाँ जाता रहा यह तो गलत होगा है मैं बच्पन में वहाँ जाता था या मैं बच्पन में वहाँ जा चुका हूँ तो मैं बच्पन में वहाँ जा चुका हूँ नहीं, हम बच्पन में नहीं मैं बच्पन में वहाँ जाता था आप मामा जी के महां जाते हो तो क्या में बच्पन में महां जा चुका था? नहीं, हम में बच्पन में महां जाता था option आपका C वाला आजाएगा चली, मिश्रवाक्य आपने ऐसा क्यों किया? नहीं भई, ये मिश्रवाक्य नहीं है गलत है वह आप MP हो गए नहीं बालक आया और मेरे पास बेटा गया? नहीं उसने कहा कि आज चुट्टी हो जाएगी ये हो जाएगा आपका मिश्रवाक्य option B वाला निम्न वैसे कौन से पंक्ती कहावत नहीं है अंदा बगुला कीचड़का ये पंक्ती कहावत है गाए को अपने सिंग भरी नहीं लगती ये भी है चांदी के जूते मारना ये कहावत नहीं है चीटी के घर नित मातम चांदी के जूते मारना ये कहावत नहीं है चलिए अगला तेखो इस वर्ष मेरा बेल भी मर गया चोरी भी हो गया, इसे क्या कहते हैं, दाल में कुछ काला नहीं, कंगाली में आटा गीला हो गया, कि इस बार मेरी भेस भी मर गयी, और इस बार मेरा बेल भी मर गया, और मेरे घर में चोरी हो गयी, मतलब कंगाली में गीला आटा, चलिए, चलिए समास के भेद कितने होते हैं तो आप सबी को पताएं कि समास कितने प्रकार के होते हैं समास आपके छे प्रकार के होंगे चलिए अगला क्योश्यन आ जाते हैं सामासिक पत बनाईए नो रात्रियों एक साथ होना तो नो रात्रिय मतलब नव रात्रिय हो जाएगी नो रात्रियों का एक साथ चलिए जिसने देश के साथ विश्वास गाती देश द्रोही या विद्रोही तो जिसने देश के साथ विश्वास घात किया है उसे हम कहते हैं विद्रोही क्या कहेंगे विद्रोही नहीं उसे हम कहेंगे देश द्रोही देश के साथ विश्वास घात किया है सरदार वल्लब भाई पटेल बहुत सी भाशाओं को जानते थे रेकांकी पत का संक्षेपन मतलब बहुत सी भाशाओं को जानने वाला बहु भाशा विद अगला क्योशन है समाख्या का अर्थ क्या होता है टिपनी करना व्याख्या करना आवेदन करना या प्रत्यावेदन करना तो समाख्या का अर्थ जो होता है वो होता है टिपनी करना क्या करना टिपनी करना समाख्या का अर्थ learning के लिए परिभाशिक शब्द, learning मतलब, learning मतलब क्या करना, learning मतलब पढ़ाई करना, सीखना, पढ़ाई करना, पढ़ाई करना इसके अलावा आपके सामाणी हिंदी की book available है, घर बेटे सुईदा, जिसमें आप पटवरी की तैयरी कर सकते हो, वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन, उसके अलावा आप जेल प्रेरी, व्यापम की सभी परिक्षाओं के लिए सामाणी हिंदी के जो class हैं, वो आप घर बेटे book मंगवा सकते हो, इसमें थ्योरी रहेगी, practice paper रहेगा, इसका demo देखने के लिए आप मुझे इस नंबर पर जरूर मेसेच करें, ठीक है, इसका demo जरूर देखे, इसमें सब कुछ available मिल जाएगा, अगर किसी को मंगवानी है, तो book available है, अगर किसी को video course लेना है, तो video course भी available है हमारी daily class के लिए, इसकी pdf के लिए आप मुझे इस नंबर पर वोटसप कर देना, हिंदी pdf, ठीक है, तो आप सभी को pdf provide करा देंगे, तो video कैसा लगा, comment करके जरूर बताएं, और आप सभी को नए वर्स की बहुत सारी शुब कामना है, भगवान से यही प्रातना करेंगे, कि इस 2023 में आप सभी की अच्छी जोब लग जाएं, चलिए, वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, जिनको GK Science के class नहीं मिलती हैं, वो भी message कर सकते हैं,